चलिए तो शुरू करते हैं। आज का सवाल है कि किसी भी इक्वेशन का कोई भी कर्व दिया हुआ है, उसका इक्वेशन है और उसका pedal equation हम किस तरह से फाइंड करेंगे। और चैनल पर नए हैं तो Subscribe jaror kare. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो इक्वेशन है, आप देख पा रहे हैं कि गिवन क्या है। गिवन जो इक्वेशन दिया हुआ है, ये इक्वेशन है r to the power m a to the power m cos m theta. तो हम pedal equation में क्या पढ़ते हैं? pedal equation में हम लोग पढ़ते हैं P is equal to R sine phi. तो जहाँ से हमको आर का वैल्यू भी चाहिए और साइन का भी वैल्यू चाहिए, हमको P और आर के टर्म्स में इसको मतलब बनाना है, P और आर के टर्म्स में व्यक्त करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि आर को सिंपली लिखते हैं कि आर यहाँ पे जो पावर है, इस पावर को हमको हटाना होगा। तो इस पावर को हटाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, दोनों तरफ लॉग ले सकते हैं। तो लॉग लेते हैं, taking log on both sides. अब लेंगे हम लॉग। जब लॉग ले रहे हैं तो लॉग लेने पे क्या हो जा रहा है कि r to the power m is equal to log of a to the power m cos m theta. हम इसके जगह पे क्या लिख सकते हैं, ये पावर बाहर आ जाएगा और ये लॉग ऑफ आर हो जाएगा। इसको हम मल्टीप्लाई में लिख सकते हैं log a to the power m plus log cos m theta, क्योंकि हम लोग पहले से पढ़ चुके हैं कि log a plus log b बराबर होता है log a into log b के। तो वहाँ से मैंने ये लिखा। अब यहाँ से मुझे सिंपली क्या मिल रहा है, m log r is equal to m log a to the power a plus cos log cos m theta. अब हमको क्या चाहिए, आर में वैल्यू चाहिए। तो अब क्या करेंगे, दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to theta.
चलिए जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमको क्या मिलता है, एम वन बाय आर हो जाएगा इसका लॉग का one by r into d r by d theta is equal to, यहाँ पे m है और लॉग a, तो ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, यहाँ पे कोई भी तो थीटा का कोई वेरिएबल है नहीं, तो कांस्टेंट वैल्यू और कांस्टेंट का डीसी होता है जीरो, तो ये तो जीरो हो जाएगा। लॉग कॉस एम थीटा, यहाँ पे थीटा है तो लॉग का क्या होता है, one by cos m theta into cos m theta का डीसी क्या होता है, minus sine m theta into m. तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि m by r d r by d theta आ चुका है मेरे पास अभी तक, और यहाँ पे ये जो है ये जीरो हो जाएगा और ये minus m into sine m theta by cos m theta हो जाएगा। ये m और ये m हम इसको क्या करेंगे, कैंसिल। जब इस m इस m को हम कैंसिल कर देते हैं तो मुझे क्या वैल्यू मिल रहा है, ये जो वैल्यूज मिल रहे हैं मुझे क्या मिल रहे हैं, one by r into d r by d theta is equal to minus sine m theta by sine cos m theta. हम लोग पढ़ चुके हैं कि sine theta by cos theta is equal to जो होता है ये टेन थीटा होता है। तो हम यहाँ से इसको लिख सकते हैं कि माइनस टेन एम थीटा। तो अगर आप थोड़ा सा याद करें तो मैं आपको पिछले वाले वीडियो में मैं बताया हूँ कि one by r into d r by d theta का जो वैल्यू होता है ये किसका वैल्यू है, ये कॉट फाई का वैल्यू है। तो हम इसके प्लेस पे क्या पुट करेंगे, कॉट फाई पुट करेंगे और ये माइनस टेन एम थीटा हो जाएगा। अगर मैं टेन को कॉट के टर्म्स में लिखूँ तो मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकते हैं हम cot pi by two plus tan m theta. अब आप सोचेंगे कितना कि pi, pi by two minus theta क्यों नहीं लिया। Pi by two minus theta अगर लेंगे तो मैं फर्स्ट ही तो जो टेन थीटा का वैल्यू आएगा वो फर्स्ट कोऑर्डिनेट में आ जाएगा, और फर्स्ट कोऑर्डिनेट में सब वैल्यू क्या होता है, पॉजिटिव होता है, तो सब तो नहीं ले सकते, इसीलिए सेकेंड क्वाड्रेंट में लिए, क्योंकि साइन ये सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, साइन और कॉसेक का घर है, तो साइन और कॉसेक पॉजिटिव, बाकी जितना भी होता है सब नेगेटिव होता है। और यहाँ पे वैल्यू लेंगे तो, तो थर्ड क्वाड्रेंट है, ऑलरेडी इसमें टेन और कॉट पॉजिटिव होता है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना होगा। तो यहाँ पे जब आप कंपेयर करेंगे और इन्वर्स लगाएंगे हम लोग, तो ये कॉट इधर जाएगा तो कॉट इन्वर्स कॉट हो जाएगा, तो फाइव इज इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, cot inverse cot pi by two plus tan m theta. तो क्या मिलेगा पाई का वैल्यू, फाई का वैल्यू आपको मिल जाएगा pi by two plus sorry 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 ये एम थीटा हो जाएगा।
ये एम थीटा। तो फाई इज इक्वल टू मिल चुका है हमें pi by two plus m theta. So as we know that, हम लोग जानते हैं पहले से ही, हम लोग पिछले video में पढ़ चुके हैं कि P is equal to R sine phi होता है। तो P is equal to R sine phi होता है, तो P is equal to R, R को R ही छोड़ देना है, साइन फाई के जगह पे साइन का साइन और फाई के जगह पे आप पुट कर दो pi by two plus m theta. अब pi by two plus m theta put करने पे हमें क्या मिलेगा, P is equal to R sine pi by two plus m theta. तो ये क्या हो जाएगा, साइन एम थीटा, ठीक है, साइन एम थीटा हो जा रहा है। अब आप क्या करो कि sine pi by two plus m theta is equal to sine तो नहीं होगा, तो ये तो कॉस एम थीटा होगा, कॉस एम थीटा। और ज़रा आप यहाँ पे फोकस करो तो यहाँ पे हमें कुछ वैल्यूज़ दिया हुआ है क्वेश्चन में ही कि r to the power m is equal to a to the power m cos m theta है। तो यहाँ से हम cos m theta is equal to क्या लिख सकते हैं, तो यहाँ पे आके हम ज़रा देखते हैं कि गिवन है क्वेश्चन में कि r to the power m is equal to a to the power m cos m theta. तो cos m theta is equal to क्या लिखेंगे, r to the power m by a to the power m। तो अब क्या करेंगे कि हम पुट कर देंगे, p का p है, r का r है, और cos m theta के प्लेस पे क्या पुट कर देंगे, r m by a m। तो हमको क्या मिल जाएगा, p is equal to r into r ये आर एम। तो हम लोग भी जानते, ये भी जानते हैं कि a to the power m into a to the power n रहे, जब बेस सेम रहता है तो पावर क्या होता है, मल्टीप्लाई में एड होता है, तो a to the power m plus n हो जाएगा। तो हम क्या लिख सकते हैं, r to the power m, और इसका पावर कुछ नहीं तो क्या है, वन, तो m plus one by a to the power m। तो यही आपका क्या है, रिक्वायर्ड PEDAL EQUATION है। तो ज़रूर से ज़रूर इस video को दूर दूर तक फैलाएं और like करें, subscribe करें ताकि चैनल ग्रो कर सके। आप ये भी जान लें कि PEDAL EQUATION में हम लोग करते क्या हैं, तो PEDAL EQUATION में हम लोग P और R के टर्म्स में ही जो है किसी भी इक्वेशन को क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। तो P और R के टर्म में आप जब किसी भी मतलब इक्वेशन को एक्सप्रेस कर लोगे तो वही क्या हो जाएगा, आपका PEDAL EQUATION हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हम लास्ट का रिजल्ट निकाले हैं तो हम क्या देख रहे हैं कि P is equal to R to the power m plus one by A to the power m। तो यहाँ पे P और R के टर्म्स में ही हम क्या किए हैं, इस इक्वेशन को एक्सप्रेस किए हैं, और a to the power m तो कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट आप कांस्टेंट जो है इसमें आपका कोई भी इफेक्ट नहीं डालता है।
अब जो क्वेश्चन है आप देख सकते हैं कि find the pedal equation of the curve R E R is equal to A e to the power theta cot alpha. ये जो है आपको कर्व का क्या दिया हुआ है इक्वेशन, और आपको क्या निकालना है, PEDAL EQUATION निकालना है। तो पहले ही मैं बता चुका हूँ कि PEDAL EQUATION होता क्या है। किसी भी कर्व के इक्वेशन को आपको एक्सप्रेस करना है आर और पी और आर के टर्म्स में। तो आप सबसे पहले उठा लो आप क्वेश्चन जो बोला है। तो आर तो यहाँ पे सिंगल दिया हुआ है, तो हम डायरेक्टली इसको क्या कर सकते हैं, डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो चलिए सॉल्यूशन गिवन, सबसे पहले तो गिवन दिया हुआ है, इक्वेशन ऑफ कर्व दिया हुआ है, तो आप ये लिख लो। इक्वेशन ऑफ कर्व क्या है, r is equal to a e to the power theta cot alpha. तो अब क्या करना है, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, इसको मान लेते हैं लेट वन, ठीक है। Differentiate it with respect to theta, क्या करो इसको डिफ्रेंशिएट करो थीटा के रिस्पेक्ट में, तो आप क्या पाओगे, d r by d theta आपको मिलेगा। ए तो कांस्टेंट है तो ये ऐसा ही रह जाएगा, और ई टू दी पावर जो एक्स होता है उसका क्या होता है, e to the power x ही होता है डी सी, और जो कॉट अल्फा होता है, कॉट अल्फा तो कांस्टेंट है, ये तो मेरा कॉट अल्फा आ ही जाएगा, और थीटा जो है थीटा इंटू कॉट अल्फा का डीसी कीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा, कॉट अल्फा, और थीटा का डीसी कीजिएगा तो वन, ठीक है। अगर डीसी को लेके किसी को भी दिक्कत हो तो कमेंट जरूर करें, मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो आपको मिला है d r by d theta is equal to a e to the power theta cot alpha और कॉट अल्फा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि e to the power theta cot alpha के जगह पे हम आर तो प्लेस कर आर तो रिप्लेस कर सकते हैं ना। तो आप क्या करो, यहाँ पे आर पुट कर दो, d r by d d theta is equal to a e to the power theta cot alpha के जगह पे हम क्या पुट करेंगे, आर, और कॉट अल्फा का कॉट अल्फा रहने दो। यहाँ पे अब हम देखते हैं जरा सा कि हमको दो वैल्यूज पता है, एक तो टेन फाई का जो कि क्या होता है r into d theta by d r, और क्या होता है कॉट फाई का। कॉट फाई का क्या होता है one by r into d r by d theta, ये होता है। तो हम दो वैल्यूज जानते हैं। अब आपको क्या करना है, आपको किसी इसमें से जो आपको लग रहा है सिचुएशन के हिसाब से वो आपको मतलब पुट करने की कोशिश करना है। जैसे पुट कर देना है किसी तरह से कर सकते हैं हम लोग। जैसे यहाँ पे आर है तो आप क्या कर लो, वन बाय are से, या फिर दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दो, या फिर आर इसी आर को जो है इस तरफ लेते आओ। तो ये इधर मल्टीप्लाई में है कॉट अल्फा के साथ और इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। तो ये हम इस तरह से लिख सकते हैं d r by d theta is equal to cot alpha हो जाएगा। और ये जो है ये वैल्यू, इस वैल्यू की जगह हम क्या लिख सकते हैं, कॉट फाई। तो ये कॉट फाई हो जाएगा is equal to cot alpha हो जाएगा। तो अब यहाँ पे आप कर लो वही जो ट्रिग्नोमेट्रिक इनवर्स हम लोग पढ़ते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक इनवर्स में, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में, तो यहाँ पे फाई हम लिख सकते हैं कॉट इनवर्स कॉट अल्फा। तो फाई इज इक्वल टू हम लोग क्या लिखेंगे, कॉट इनवर्स कॉट अल्फा के प्लेस पे अल्फा। अभी आपको अल्फा मिल चुका है, फाई का वैल्यू मिल चुका है। सो हम लोग पहले से जानते हैं, वी नो that, क्या जानते हैं, P is equal to R sine phi. ये फॉर्मूला आप रट लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आपको काम देगा हमेशा PEDAL EQUATION निकालने में, ठीक है। और ये आर अगर आप गौर से देखो तो आर है क्या, अभी आर को छोड़ते हैं थोड़ा यहाँ पे साइन में, क्योंकि पी और आर तो हम लोग जान ही रहे हैं, आर का आर डाल देते हैं और साइन फाई के जगह पे क्या प्लेस कर दो, अल्फा। तो अब देखो यहाँ पे पी और आर के बीच में है और अल्फा क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू है, तो इससे हमको लेना देना नहीं है। और पी और आर के बीच में ही, पी और आर के साथ ही मैंने ये क्या किया, इक्वेशन को एक्सप्रेस किया है, तो यही मेरा क्या है, रिक्वायर्ड PEDAL EQUATION है। चलिए तो अब नेक्स्ट वीडियो पे आते हैं, तो नहीं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए तो अब देखिए ये दूसरा question, for the cardioid r is equal to a into one minus cos theta, तो प्रूफ करना है हम लोगों को कि phi is equal to theta by two है। दूसरा में हम लोगों को क्या प्रूफ करना है, p is equal to two a sine cube theta by two, और तीसरा है p square is equal to r square by two a. तो ये तीनों चीज़ हम लोगों को प्रूफ करना है। तो उठाते हैं पहले ही, पहले वाले के लिए solution, solution for first given equation, क्या है इक्वेशन आपका, r is equal to a into one minus cos theta, ये है बस। जब आर सिंगल है तो हम लोग डायरेक्ट क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको with respect to theta, differentiate कर देते हैं। डिफ्रेंशिएटिंग वन, मान लेते हैं वन इसको, one with respect to theta, आप कर दो इसको थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट, तो d r by d theta मिलेगा इज इक्वल टू ए तो कांस्टेंट है तो ये तो बाहर, वन का डी सी करने पे क्या मिलता है, जीरो, और कॉस थीटा का डी सी करने पे क्या मिलता है, माइनस साइन थीटा। वैसे भी ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स को तो ये सब आता ही है, तो अब इतना तो मैं करके दिखाऊं कि डी सी लिख के दिखाना भी तो थोड़ा टाइम टेकिंग हो जाता है। तो d r by d theta is equal to हम क्या लिख सकते हैं, ए। आप यहाँ पे देख सकते हैं माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा, अगर ये ब्रैकेट हटा देते हैं तो साइन थीटा ही लिख सकते हैं हम लोग, डायरेक्ट डायरेक्टली लिख सकते हैं, तो ए साइन थीटा हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब आप क्या कर सकते हो कि मुझे पुट कर, मुझे क्या लाना है, थीटा बाय टू। तो अगर आप साइन को sine two theta by two, two theta by two के टर्म्स में अगर लिखोगे भी तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि अगर हम लोग दोनों तरफ वन बाय are से क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। क्या करते हैं, दोनों तरफ वन बाय are से मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्योंकि कोई एक टर्म हमको बनाना है, कॉट फाइव या तो मिल जाए या तो टेन फाइव मिल जाए, वो सिचुएशन के हिसाब से हम लोग देखेंगे कि हम लोगों को क्या चाहिए। तो अगर वन बाय are हम लोग दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो d r by d theta इधर हो जाएगा और a by r sine theta हमको इधर मिल जाता है। ठीक है, अब आप क्या देख सकते हैं कि one by r into d r by d theta तो इधर ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम क्या देख सकते हैं, ए बाय are है ना, ए बाय आर, ए और आर का वैल्यू हम लोग जानते हैं पहले से कि a into one minus cos theta होता है, जो हमको क्वेश्चन पहले से दिया हुआ है, क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, और ये साइन थीटा, ये वैल्यू को हम पुट कर ही देते हैं, ये मेरा कॉट फाइव हो ही जाएगा, ये ए और ये ए कैंसिल, तो क्या मिलेगा हमको, sine theta by one minus cos theta. तो अब जरा सा याद कीजिए, आप ट्रिग्नोमेट्री में आप पढ़ चुके हैं कि sine theta is equal to हम लोग लिख सकते हैं two sine theta by two into cos theta by two. ऐसा कहाँ से आता है, तो हम लोग पहले से ये भी पढ़ चुके हैं कि sine two theta is equal to हम लोग क्या लिख सकते हैं, two sine theta into cos theta. इसी को अगर आप हाफ कर दो two into theta by two, तो इस तरह से आप एक्सप्रेस कर पाओगे। ठीक है, तो साइन थीटा के जगह पे हम लोग इसको पुट करेंगे। ठीक है, तो क्या पुट करेंगे, two sine theta by two into cos theta by two. One minus cos theta है तो जरा सा याद करते हैं हम लोग कॉस टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, one minus two sine square theta भी होता है। इसका और एक formula one plus इस तरह से two cos square theta minus one भी होता है। इसका और एक formula cos square theta minus sine square theta भी होता है। और और जो अलग फार्मूला है एक one minus tan square theta by one plus tan square theta भी होता है। तो ये सब सब के सब इसी के वैल्यूज़ हैं। तो यहाँ पे हम सिचुएशन के हिसाब से देखेंगे कि आखिर कौन सा लग सकता है। तो ये साइन वाला जो आप देख रहे हैं टू साइन, ये वाला जो मेरा है, अगर हम इसको उस तरफ लेके चले जाएं और इसको इधर लेके आ जाएं तो इसी को हम थीटा के टर्म्स में, यानी कि सिर्फ थीटा वाले टर्म्स में अगर लिखें तो उसको हम लिख सकते हैं one minus two sine square theta by two, इस तरह से लिख सकते हैं। और two sine square theta by two के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, टू साइन स्क्वायर थीटा के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, वन माइनस कॉस थीटा। तो आप क्या पुट कर देंगे, वन माइनस कॉस थीटा के जगह पे two sine square theta by two. तो चलिए यहाँ पे पुट कर देते हैं two sine square theta by two. तो अब आप यहाँ देख सकते हैं कि ये टू ये टू कैंसिल, ये साइन थीटा बाई टू, ये sine theta by two cancel. तो हमको क्या मिलता है, ये cot phi is equal to cos theta by two by sine theta by two. तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, cot phi into cos theta by sine theta, क्या हो जाता है ये cot theta by two, cot theta होता है। और जब आप देखेंगे यहाँ पे तो हमको क्या मिल जाएगा, phi is equal to theta by two. तो अब यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं एज वी नो that, जैसा कि हम लोग जानते हैं पहले से ही, और मैं कब से पहले से ही आपको बता रहा हूँ कि P is equal to R sine phi बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, क्योंकि PEDAL EQUATION में इसी का यूज होता है। तो जब तक आपको ये याद नहीं रहेगा आप PEDAL EQUATION सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो आर का आर यहाँ पे लिख देते हैं और साइन यहाँ पे जो है ये आपका थीटा बाय टू हो जाएगा। तो पहला तो हमारा प्रूफ हो चुका है यहीं पे ही, ठीक है, ये पहला तो यहीं प्रूफ हो चुका। हम दूसरा प्रूफ कर रहे हैं। तो r is equal to हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, पहले से ही हम लोग जानते हैं कि r का वैल्यू मुझे दिया गया था, क्या दिया गया था जरा क्वेश्चन पे आगे देखते हैं। A is equal E A into one minus cos theta. तो आइए यहाँ अब यहाँ पुट करते हैं A into one minus cos theta into sine theta by two. और ज़रा सा याद कीजिए कि one minus cos theta by two का वैल्यू हम लोग क्या जानते हैं, टू साइन स्क्वायर थीटा। तो चलिए यहाँ पे पुट कर देते हैं इसके जगह पे टू साइन स्क्वायर थीटा।
theta by two into sine theta by two. तो अब हमको रिजल्ट क्या मिलेगा, a two a into sine cube theta by two. तो आप जरा सा देखिए यहाँ पे तीसरा हमको क्या प्रूफ करना था, P is equal to two A sine cube theta by two, और ये आंसर आ चुका है आपका P is equal to two A sine cube theta by two. तो इसके साथ आपका दूसरा वाला भी हो गया, ठीक है। तो ये आपका दूसरा वाला भी वैल्यू मिल चुका है। तो इसी के साथ दूसरा वैल्यू मिल चुका। अब हम लोग तीसरे वाले पे आएंगे कि P is equal to हमको प्रूफ क्या करना है, P square is equal to R square by two A. तो चलिए थोड़ा देखते हैं कि क्या कर सकते हैं। यहाँ पे गिवन हमको दिया क्या था, जरा देखते हैं। देखिए जरा इधर, P is equal to R sine phi, तो ये तो हम जान रहे हैं कि P is equal to R sine phi होता है। तो अब थोड़ा सा इधर आते हैं, इस क्वेश्चन तीसरे के लिए प्रूफ करना है। तो P is equal to R sine phi, हमको तो स्क्वायर वाला वैल्यू चाहिए, तो आप कर दो क्या, दोनों तरफ squaring, squaring on both sides. अगर आप स्क्वायर करोगे तो P का स्क्वायर हो जाएगा, R का स्क्वायर हो जाएगा और साइन स्क्वायर फाई हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक तो दिक्कत नहीं होना चाहिए। ये P square, R square और साइन स्क्वायर, यहाँ पे जो फाई है, फाई का तो वैल्यू हमको थीटा बाई टू मिला था, तो आप रख दो since phi is equal to theta by two. तो फाई इज इक्वल टू तो P square is equal to R square sine square theta by two मिल गया। अब साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू अगर हम लोग देखें जरा सा पीछे अगर आए तो हम लोग पढ़ें कि वन माइनस कॉस थीटा का जो वैल्यू था, यही वैल्यू था किसका, two sine square theta by two का। तो sine square theta by two के जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, one minus cos theta by two लिख सकते हैं, जरूर लिख सकते हैं। अब जो ये वन माइनस कॉस थीटा का वैल्यू है, इसको जरा सा आप ये क्वेश्चन में आइए। अगर आप ये क्वेश्चन देखेंगे तो क्वेश्चन में r is equal to one minus cos theta है, तो यहाँ पे अगर वन माइनस कॉस थीटा का वैल्यू निकालेंगे तो हमको क्या मिलेगा, आर बाय ए। तो वन माइनस कॉस थीटा के जगह पे यहीं से अगर हम देखें, यहाँ पे अगर छोटा सा बना दें तो cos theta वन माइनस कॉस थीटा का वैल्यू क्या मिल जाएगा, आर बाय ए। तो अब वन माइनस कॉस थीटा की जगह पे क्या पुट कर देते हैं, आर बाय ए पुट कर देते हैं। तो चलिए इसके जगह पे तो ये पुट हो जाएगा और साइन थीटा तो ये हो जाएगा आर बाय, ये कुछ दिक्कत हो जाएगी अगर किन्हीं को समझ में नहीं आया तो उनको लिख सकते हैं हम R by A by two. आप पढ़े होंगे इसके नीचे कुछ नहीं तो वन, ये सबसे ऊपर वाले से मल्टीप्लाई होता है और ये बीच वाले बीच वाले से। तो वन को अगर आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा आर, और टू को ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा टू ए। तो फाइनली रिजल्ट क्या आ जाता है, आर बाई टू ए। ठीक है, तो हम sine square theta by two के प्लेस पे क्या पुट कर सकते हैं, आर बाई टू ए। तो जरा यहाँ आइए और इसमें पुट करते हैं। तो P square is equal to R square तो पहले से है, और साइन स्क्वायर थीटा के बदले हम क्या पुट करेंगे, आर बाई टू ए। तो आर स्क्वायर इंटू आर क्या मिलेगा, आर क्यूब और बाई टू ए मिल जाएगा पी स्क्वायर। और यही था हमारा थर्ड रिजल्ट। देख सकते हैं आप, P square is equal to R square. एक सेकेंड लगता है क्वेश्चन। ये देखिए क्वेश्चन में ही मिस्टेक हो गया था कि P square is equal to R cube by two A है और हम लिख दिए थे P square is equal to R square by two A. तो इसीलिए जो है रिजल्ट में थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी, लेकिन अब सही हो गया है। ये हमारा जो आया है रिजल्ट, वो रिजल्ट बिल्कुल सही है। P square is equal to R cube by two A ही आएगा। और यहाँ पे आप तीनों का तीनों आप देख सकते हैं कि किस तरह से प्रूफ मैंने किया है, किस तरह से डेरिवेशन इसका हुआ है। अगर किसी भी तरह की दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, और जल्द से जल्द मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाऊंगा, उसमें भी आप ऐड हो जाएं, जिससे आप अपने डाउट्स को ज़रूर पूछ सकते हैं।